हे दोस्तों, सब्सक्राइब करें हमारे YOHELP यूट्यूब चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए सरकारी नौकरी के वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये एकदम फ्री है।
स्वागत है आप सभी का YOHELP न्यूज़ में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड की तरफ से जो है आईटीआई वाले कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर वैकेंसी आई है। साथ ही साथ डिग्री होल्डर जिनके पास भी इंजीनियरिंग की डिग्री है, डिप्लोमा है, वो भी इसका फॉर्म भर सकते हैं। आईटीआई वालों के लिए अच्छा मौका है। इसमें लगभग ढाई सौ से ज़्यादा पोस्ट जो है जो कि आईटीआई वालों के लिए है। तो जिनके पास भी आईटीआई का सर्टिफिकेट है वो इसका ऑनलाइन आवेदन जरूर करिएगा। इसकी डेट भी आगे बढ़ चुकी है। सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और electronics and telecommunication, computer science वाले जितने भी डिग्री होल्डर हैं इंजीनियरिंग के, वो भी इसका एप्लीकेशन फॉर्म जरूर भरिएगा। यूपी विद्युत विभाग के अंतर्गत ये वैकेंसी आई है। चलिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आईटीआई वालों के लिए कौन-कौन सी पोस्ट है। यहाँ पर आईटीआई के लिए फिटर की पोस्ट, यहाँ पर इलेक्ट्रीशियन और इंस्ट्रूमेंट, इसकी लगभग ढाई सौ से ज़्यादा सीट्स हैं जो कि सिर्फ आईटीआई वालों के लिए है। अगर मैं असिस्टेंट इंजीनियर की बात करूँ तो यहाँ पर यांत्रिक यानी कि मैकेनिकल की ग्यारह सीट है, इलेक्ट्रिकल की आठ है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन की जो है छः सीट है, कंप्यूटर साइंस की तीन सीट है। तो इस तरह से ये सारी सीट्स की डिटेल दी गई है। आपकी स्क्रीन पर जो है कैटेगरी वाइज यहाँ पर सीट सबकी दिख रही होगी। साथ ही साथ जो सिविल इंजीनियर है वो भी इसका फॉर्म भर सकते हैं और जिन्होंने एमबीए कर रखा है वो भी फॉर्म भर सकते हैं। स्टाफ नर्स का फॉर्म यहाँ पर आप भर सकते हैं, फार्मासिस्ट का फॉर्म भर सकते हैं। मेनली जिनके पास आईटीआई है उनके लिए अच्छा मौका है, ढाई सौ से अधिक सीट है। साथ ही साथ जिनके पास भी इंजीनियरिंग की डिग्री है वो भी इसका जो है ऑनलाइन आवेदन आप सभी लोग जो है वो कर सकते हैं। अब आप पे स्केल देख सकते हैं, सब में बढ़िया पे स्केल यहाँ पे आपको दिया जा रहा है। असिस्टेंट इंजीनियर के लिए छप्पन हज़ार से एक लाख सतहत्तर हज़ार वाला पे स्केल है, जिसमें छप्पन हज़ार एक सौ आपका स्टार्टिंग बेसिक पे रहेगा लेवल टेन के आधार पर। और बाकी जो पोस्ट है आईटीआई वालों की टेक्नीशियन की, उसमें सत्ताईस हज़ार से छियासी हज़ार एक सौ वाला पे स्केल लगेगा लेवल चार के आधार पर। तो ये पे स्केल भी आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। अच्छा खासा पैसा जो है यूपीपीसीएल और ये यूपी की जितनी कंपनी कंपनी है आ, इंजीनियरिंग फील्ड की, वो सब अच्छा पैसा देती हैं। तो सब लोग इसका फॉर्म जरूर भरिएगा। देखिए मैकेनिकल वाले भी ये फॉर्म भर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल वाले, इंस्ट्रूमेंटेशन वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले और कंप्यूटर साइंस वाले ये फॉर्म भर सकते हैं। और आईटीआई का मैंने आपको बताया था कि आईटीआई में कौन-कौन जो है इसका फॉर्म भर सकता है। तो अगर आपको कुछ भी पूछना है तो वीडियो में कमेंट पर जाकर के पूछ सकते हैं। इन सब पे जो जो सिलेक्शन होगा इसमें आपका कंप्यूटर बेस्ड रिटन एग्जाम के आधार पर सिलेक्शन होगा। कम से कम आपकी उम्र 18 वर्ष होना चाहिए आईटीआई वाली पोस्ट के लिए, 40 वर्ष मैक्सिमम होनी चाहिए। बाकी सभी पोस्ट के लिए जो है आपकी कम से कम उम्र जो है 21 वर्ष होना चाहिए। असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट के लिए मैक्सिमम एज यहाँ पर जो है वो 40 साल दी गई है। और एप्लीकेशन फ़ीस की अगर हम बात करें तो सात सौ रुपये एस सी, एस टी और ओ बी सी, सॉरी सात सौ रुपये जो लगना है वो सिर्फ एस सी एस टी के लिए लगना है, जो कि यूपी के हैं। यूपी के बाहर के कैंडिडेट भी इसका फॉर्म भर सकते हैं। बाकी सब कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस जो है आपको एक हज़ार रुपये लगना है। कंप्यूटर ऑनलाइन टेस्ट के आधार पर इस पर आपका सिलेक्शन होगा। और ये पूरा सिलेबस दिया गया है, अगर आप कमेंट करके बताएंगे तो नेक्स्ट वीडियो में हम जो पूरा सिलेबस भी एक्सप्लेन करके आपको जो है वो बता देंगे। अब चलिए वो नोटिस मैं आपको दिखा देता हूँ जिसमें ये कहा गया है इसकी डेट जो है वो बढ़ा दी गई है। देखिए, पहले इसके जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी पहले 6 अप्रैल थी, उसको बढ़ा करके यहाँ पर 6 मई किया गया। लेकिन कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन महामारी को ध्यान में रखते हुए देश में लॉकडाउन लगा है, जिसकी वजह से फिर से इसकी डेट को बढ़ा करके 25 मई 2020 किया गया है। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई नहीं किया तो अभी भी आपके पास मौका है, 25 मई 2020 से पहले इसका ऑनलाइन आवेदन आप लोग कर दीजिएगा। जितने भी आईटीआई वाले कैंडिडेट है वो इसका फॉर्म भर दीजिएगा। डिग्री वाले कैंडिडेट है, मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले और साथ ही साथ कंप्यूटर साइंस वाले, इसका फॉर्म जरूर भर दीजिएगा। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much.